सदी के महानायक अमिताब बच्चन की फिल्मों के लोग दीवाने हैं और आज भी लोगों को उनकी फिल्मों का इंतजार रहता है। उम्र के साथ साथ अमिताब की पॉपुलारिटी भी बढ़ती गई। वो पिछले पाँच दशकों से बॉलिवुड में सक्रिय हैं और लगातार अपनी फिल्मों से लोगों का दिल जीतते आ रहे हैं। अमिताब से जुड़ी आज जो बात हम आपको बताने जा रहे हैं उससे जरूर उनके चाहने वाले थोड़े मायूस हो जाएंगे। दरासल ये बात साल 1990 की है जब अमिताब बच्चन अपनी फिल्म आज का अरजुन से बड़े पर च्छा गए थे। उनकी ये फिल्म लोगों को बेहत पसंद तो आई ही थी। साथ ही साथ इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर जम कर कमाई भी की थी। और साल 1990 की तीसरी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी थी। लेकिन उस साल अमिताब से एक बड़ी भूल भी हो गई थी। अगर अमिताब से वो गलती ना हुई होती तो वो 1990 में बॉक्स ओम्फिस के बादशाह होते 1990 का साल बॉलिवुड के लिए एक महत्वपूर्ण साल था इस साल कई सुपर हिट फिल्में रिलीज हुई जिन में से एक थी किशन कन हैया इस फिल्म ने अनिल कपूर को रातों रात स्टार बना दिया था लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये फिल्म पहले अमिताब बच्चन को ओफर की गई थी मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो साल 1990 में आई अनिल कपूर की बेहतरीन फिल्म किशन कन हैया उस साल की चौथी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी थी और इस फिल्म के लिए अनिल कपूर मेकर्स की पहली पसंद नहीं थे दरसल किशन कन हैया का निर्देशन सुभाश घई ने किया था उन्होंने पहले अमिताब बच्चन को इस फिल्म में लीड रोल के लिए अप्रोच किया था अमिताब बच्चन ने इस फिल्म को करने से इनकार कर दिया था क्योंकि उन्हें कहानी पसंद नहीं आई थी अमिताब बच्चन के इंकार के बाद सुभाश घई ने अनिल कपूर को इस फिल्म में लीड रोल दिया अनिल कपूर ने इस फिल्म में अपने अभिनय से सभी का दिल जीत लिया किशन कनहया फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर सौ करोड से अधिक का कारोबार किया और ये उस साल की सबसे बड़ी हिट फिल्मों में से एक बन गई अगर अमिताब बच्चन ने किशन कनहया फिल्म की होती तो शायद अनिल कपूर का करियर इतना सफल नहीं होता यह फिल्म अनिल कपूर के करियर का टर्निंग पॉाइंट थी इस फिल्म ने उन्हें बॉलिवुड का एक बड़ा सुपरस्टार बना दिया था अमिताब बच्चन की इस गलती के कारण बॉलिवुड की कहानी बदल गई अनिल कपूर के आने से बॉलिवुड में एक नई उर्जा आई उन्होंने अपनी एक्टिंग और स्टाइल से लोगों को दीवाना बना दिया आज अनिल कपूर बॉलिवुड के सबसे सफल अभिनेताओं में से एक है ये एक दिल्चस्प कहानी है कि कैसे एक गलती से किसी की किसमत बदल सकती है आमिताप बच्चन की इस गलती से अनिल कपूर को फायदा हुआ लेकिन ये भी कहा जा सकता है कि ये गलती बॉलिवुड के लिए भी फायदे मन रही